Hello and welcome to the video. I hope you doing well. आज मैं आपको बताऊंगा प्रैक्टिकल करके किस तरह से आपने noon का ऑर्डर फुलफ़िल करना है जब आप एफबीपी कर रहे होंगे। एफबीपी का मतलब क्या है? Fulfilment by partner. तो फिर सब्सक्राइब the like button. सबसे पहले आपने अपनी प्रोडक्ट लिस्ट कर ली noon पे और आपको एक ऑर्डर आ जाता है, तो सबसे पहले आपने क्या करना है, मेक श्योर कि आपके पास वो प्रोडक्ट हो। अगर तो आपका अपना प्राइवेट लेबल है तो ऑब्वियसली आपके पास प्रोडक्ट्स होंगी। अगर आप मीटू कर रहे हैं, क्योंकि अमेज़ोन पे के, के साथ साथ आप noon पे भी होलसेल कर सकते हैं, तो आपने किसी प्रोडक्ट को मीटू किया हुआ है और उसको आप सेल करना चाह रहे हैं ऑलरेडी जो noon पे बिक्री है, और आपके पास अगर ऑर्डर आ जाता है तो आपके पास आपने मेक श्योर ये करना है कि पहले आपके पास प्रोडक्ट हो। अब लेट्स से आपके पास प्रोडक्ट आ गई, अब प्रोडक्ट को आपने इसको पैक करना है। अब पैक आप डब्बे पे भी कर सकते हैं, बॉक्स के अंदर भी, या आप एक सिंपल पेपर पे भी पॉली पॉली बैग पेपर पे कर सकते हैं, जैसे मैंने किया हुआ आपको मैं दिखाता हूँ। अब ये प्रोडक्ट है, इस प्रोडक्ट फॉर एग्जांपल इस प्रोडक्ट का मुझे ऑर्डर आया है। अब मैंने इसको एक सिंपल पॉली बैग पेपर में, प्लास्टिक के पेपर में पैक कर लिया। मुझे क्या करना है, इस पर बार कोड्स लगाने हैं। noon बहुत स्ट्रिक्ट है, अमेज़ोन की तरह नहीं है, क्योंकि अमेज़ोन पे आप सिंपल अपने पेज पे भी किसी भी सिंपल पेज पे प्रिंट करके आप बार कोड्स लगा सकते हो। noon के लिए आपको स्पेशल ज़ीब्रा प्रिंटिंग करवानी है। वो क्या होती है कि आपने आपको एक छोटा सा प्रिंटर बार कोड्स का बाय करना पड़ेगा और आपने उसी में से ही बार कोड्स निकाल के इस पर लगाने हैं। अब फॉर एग्जांपल आपकी प्रोडक्ट रेडी है, अब आपने सिस्टम में जाना है। पहले आपको मैं दिखाता हूँ वन बाय वन के सिस्टम में कहाँ पे ऑर्डर आएगा और आपको उसने आपने फिर उसको कैसे एग्जीक्यूट करना है। तो let's jump into it. जैसे आपको ऑर्डर आएगा आपने noon के सेलर लैब में जाना है। अब नॉर्मली क्या होता है कि कैटलॉग्स के अंदर आपने अपनी प्रोडक्ट्स को ऐड किया होता है। ये मैं इस पर वीडियो बनाऊंगा कि पार्टनर कैटलॉग और noon कैटलॉग में क्या फ़र्क है। पार्टनर कैटलॉग में आप अपनी प्रोडक्ट्स को ऐड करते हो जो noon पे नहीं है। noon कैटलॉग पे आप वो वो प्रोडक्ट्स कॉपी करते हो जो आपने होलसेल करनी होती है। अब लेट्स से मेरे पास एक ऑर्डर आएगा तो वो कहाँ जाएगा। आपने अपने noon के सेलर लैब में जाने के बाद आपने आपको सबसे पहले आती है एक ईमेल। ईमेल के बाद आपने क्या करना है कि आपने अपने वेयर हाउस के टैब में जाना है। This is your warehouse tab. यहाँ पे आप क्लिक करेंगे जब तो आपके पास डैशबोर्ड है और सेकंड ऑप्शन है स्टॉक रिक्वेस्ट। आपने स्टॉक रिक्वेस्ट पे क्लिक कर देना है। जैसे आप स्टॉक रिक्वेस्ट पे क्लिक करोगे तो आपके पास ये एक विंडो ओपन होगी, नया नया टैब ओपन होगा, इस पर लिखा हुआ है स्टॉक रिक्वेस्ट कि आपके पास ऑर्डर आ गया। अब आपने पिकअप के लिए रिक्वेस्ट करना है noon को।
अब ऐसा आप देख रहे हो कि यहाँ पे तीन ऑप्शन आ रही हैं, pending, pick list, ready for pickup. Pending का मतलब है कि ऑर्डर आया है, आपने इसको रेडी करना है। फॉर एग्जांपल आपने इसको रेडी कर दिया है, आपने इस पर क्लिक करना है और फिर आपने ऊपर आप देख रहे होगे कि एक ऑप्शन आ गई कि क्रिएट पिक लिस्ट, आपने इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्रिएट पिक लिस्ट करोगे वो आपसे कंफर्म करेगा कि यही ऑर्डर है, अभी आपका एस के यू नंबर या आपका प्रिंट होना चाहिए, पार्टनर एस के यू प्रिंट होना चाहिए और आपका अपना बार कोड प्रिंट होना चाहिए प्रोडक्ट के ऊपर। मैं इसको कंफर्म कर देता हूँ। जैसे मैं कंफर्म करूँगा अब वो अपने पेंडिंग टैब से पिक लिस्ट पे आ गया। अब पिक लिस्ट में मैं जाऊँगा। अब पिक लिस्ट में मुझे ये मेरी पिक लिस्ट दिखा रहा है जो मैंने रेडी कर ली है। अब मैं इस पर अगर क्लिक करूँ तो मेरे पास उसने इसको प्रोसेस कर दिया, क्लिक करने के बाद उसने इसको प्रोसेस कर दिया और अब पिक लिस्ट जो है रेडी है फॉर पिकअप। अब आपने यहाँ पे क्लिक कर देना है मार्क रेडी फॉर पिकअप। जैसे आप मार्क रेडी फॉर पिकअप करेंगे वो कहेंगे please ensure your bar codes are available on your product packing to avoid their rejection during quality check. ये बहुत स्ट्रिक्ट है नून वाले, आपने मेक श्योर करना है कि बार कोड्स आपके प्रॉपर लगे हों इस पर। सबमिट करने के बाद अब आपका फाइनल टैब आ गया रेडी फॉर पिकअप। अब आपकी रिक्वेस्ट नून को चली जाएगी, नून का फिर बंदा आएगा आपसे कलेक्ट करने के लिए। अब आपने मेक श्योर क्या करना है, एक तो आपने बार कोड्स लगा दी, सेकेंडली आप राइट साइड पे देखेंगे टॉप पे लिखा हुआ है प्रिंट, आपने इसको प्रिंट करना है। ये एक पेज है, इस पेज को आपने प्रिंट करके नून के बंदे को देना है, रेडी फॉर पिकअप के लिए होता है। इसको मैं सेव कर लेता हूँ। सेव करने के बाद आपने जब इसको आपने प्रिंट कर देना है, जैसे नून का बंदा आएगा तो आ गया तो आपने बार कोड लगा लेने हैं, ये पेपर आपने जो है लाजमी प्रिंट करना है। डिलीवर कर दिया मैं नून के बंदे को, वो क्या करेगा, वो उसको पैक करेगा अपने शॉपिंग बैग में, पॉली पॉलीथीन बैग जो होता है इनका नून का, और वो डिलीवर कर देगा एंड यूज़र को।
सो, इस तरह से आपने अपनी प्रोडक्ट को जब आप एफबीपी कर रहे होगे, फुलफिलमेंट बाय पार्टनर, आपने ऑर्डर फुलफिल करना है। It's very easy. और let me tell you one thing guys, I am very much satisfied with Noon pickup services. बहुत अच्छी सर्विसेज है, टाइम पे आ जाते हैं। uh, दो अमेज़ोन के ऊपर आपको कभी-कभी तीन चार दिन वेट भी करना पड़ता है और फिर अक्सर आपका ड्राइवर कॉल करता है मैं आ रहा हूँ, लेकिन वो लेट आता है या तीन चार दिन के बाद आता है और अक्सर आपका कैंसिल भी हो जाता है ऑर्डर। लेकिन नून की मैंने अभी अगर मैं कंपैरिजन करूँ, क्योंकि मैं एक ऑनेस्ट ओपिनियन और रिव्यू दे रहा हूँ अपना, अभी तक मुझे नून की सर्विसेज ज़्यादा अच्छी लगी हैं पिकअप की एज़ कम्पेयर टू अमेज़ोन। और अगर मैं अब बात करूँ कि मुझे इस पर कितने चार्जेस पड़े, वो मैं भी आपको दिखाता हूँ।
आपको नून की फ़ीस दिखाना चाह रहा हूँ कि मुझे एक ऑर्डर पे नून ने कितना चार्ज किया है। सबसे पहले आप देख रहे हैं कमीशन फ़ीस। नून ने मुझे इस एक ऑर्डर पे 7.41 दरम्स कमीशन फ़ीस चार्ज की है। क्रॉस डॉक फ़ीस जो है वो 8.89 चार्ज की है। री इनवॉइसिंग फ़ीस 0.75 चार्ज की है। तो टोटल मुझे इस ऑर्डर पे नून ने 16.24 चार्ज की है। इस 70.5 पे नून की पिकअप सर्विसेज शामिल है, डिलीवरी सर्विसेज शामिल है, नून का प्लेटफॉर्म जो हमने नून किए का यूज़ किया उसकी कमीशन शामिल है, प्लेटफॉर्म की फ़ीस शामिल है, ईच एंड एवरीथिंग शामिल है। सो ऑलमोस्ट ट्वेंटी पर ट्वेंटी फाइव परसेंट मुझे नून ने चार्ज किया है। तो ठीक है, क्योंकि उसने मुझे सर्विसेज दी हैं, पिकअप किया है, कस्टमर को डिलीवर किया है, मैं नून का प्लेटफॉर्म यूज़ कर रहा हूँ, तो इट्स ओके। इतना मुझे पे करना पड़ा है नून को। अब आपको सब क्लियर हो गया होगा। सो डोंट फॉरगेट सब्सक्राइब, अपना ख्याल रखिएगा। If you any question do let me know in the comment section below. Follow me on Instagram, Facebook का ग्रुप ज्वाइन करें एंड लेट्स गो टुगेदर। अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।